नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है C I T N C R T के लाइव इंटरेक्टिव सेशन में। आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर नौ पर। मैं सृजन राजपूत हूं और ये सत्र आप सभी के लिए C I T N C R T द्वारा लाइव प्रस्तुत किया जा रहा है, जिसमें विषय है सोशल साइंस का Climate. जी हाँ, आज हम जानेंगे Climate विषय पर कक्षा नौ के बच्चों के लिए ये बहुत इंटरेस्टिंग सत्र रहने वाला है, क्योंकि Climate, वेदर क्या है, ये सब, इन सभी प्रश्नों पर आपकी रुचि ज़रूर होगी और मन में कोई ना कोई प्रश्न भी। तो बेझिझक आप अपने प्रश्नों को हमसे साझा कीजिए। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे नंबर के माध्यम से। ये नंबर है eight eight zero zero four four zero five five nine, या फिर आप अपने किसी भी प्रश्न और आगे के लिए सुझावों को लेकर भी हमें लिख सकते हैं मेल आईडी पर, जो कि इस समय स्क्रीन पर है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो ये वो माध्यम है जिनके ज़रिए C I T N C R T अपने सभी लाइव प्रसारित कार्यक्रमों से संबंधित आपसे प्रश्न मांगता है और सुझाव भी चाहता है, क्योंकि आपके सुझाव हमें और बेहतर बनाते हैं। तो अब बिना किसी देरी के आप सभी ने विषय तो जान लिया है, आज के अतिथि के साथ भी आप सभी का परिचय करवा दूं। हमारे साथ सर हैं डॉक्टर बीरबल लूनीवाल। सर नमस्कार, हार्दिक अभिनंदन।
जी नमस्ते।
सर का परिचय देना चाहूँगी आप सभी के साथ। सर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं D E S S department of education and social science, New Delhi से। सर, क्योंकि आज का हमारा ये जो टॉपिक है जिसमें कि Climate के बारे में हम जानेंगे, सो, सबसे पहले तो व्हाट इज़ Climate, क्या होता है Climate या जलवायु जिसे हम कहते हैं, और कैसे हम जो मौसम, वेदर, इन सब की जानकारी रखते हैं और अपडेट भी रहने का प्रयास करते हैं।
जी।
सो इनमें क्या डिफरेंस है, ये दो प्रश्न पर पहले आपसे बातचीत चाहेंगे, जानकारी चाहेंगे।
जी देखिए, कक्षा नाइन का जो फोर्थ चैप्टर है Climate, जलवायु। पहला है कि जलवायु क्या है। तो जलवायु जो है, देखिए आप लोग डिफरेंट अलग-अलग जैसे मौसम आता है, अलग-अलग, जैसे अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, थोड़े दिनों में सर्दी का आने, हम स्वेटर पहनना पड़ता है, अलग-अलग चीज़ें हम लोगों को करना पड़ता है।
हम्म।
तो दो चीज़ें हैं यहाँ पर, एक होता है मौसम जिसको वेदर बोलते हैं और एक होता है Climate जिसको जलवायु बोलते हैं। कि वेदर और Climate दो वर्ड हैं यहाँ पर, तो क्या डिफरेंस है, क्या है ये चीज़ें।
हम्म।
तो पहली चीज़ वेदर के बारे में, वेदर जो है वो शॉर्ट टाइम के लिए, अगर थोड़े कम टाइम के लिए अगर कोई क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं किसी भी क्षेत्र की, अगर थोड़े शॉर्ट टाइम के लिए अगर हम कोई क्लाइमेटिक कंडीशन देखते हैं तो उसको हम लोग वेदर बोलते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
और दूसरा जो है आता है Climate. Climate क्या है कि climate refer to some total of weather conditions and variations over a large area for a long period of time. अगर हम वही चीज़ें जो शॉर्ट टाइम के लिए है, जो वेदर है वो अगर लॉन्ग टाइम के लिए अगर हम लोग करते हैं तो उनको, उसको हम लोग Climate बोलते हैं। जैसे उसमें मोर देन थर्टी ईयर्स जो एवरेज क्लाइम वेदर है उसको लेते हैं यहाँ पर कि तीस वर्षों से ज़्यादा की औसत जो मौसम की जो दशाएं हैं जो उनको हम लोग जलवायु बोलते हैं।
हम्म।
तो दो चीज़ें हैं यहाँ पर, शॉर्ट टाइम के लिए यानी कि जैसे आज बादल हो रहे हैं, आज बहुत धूप है, आज गर्मी है बहुत ज़्यादा, ये क्या है, ये वेदर है।
हम्म।
जबकि हम लोग Climate की बात करेंगे तो Climate एक लॉन्ग टाइम के लिए यानी कि मोर देन थर्टी ईयर से भी ज़्यादा अगर हम कोई किसी प्लेस का अगर औसत दशाएं लेकर वहाँ की अगर सेट करते हैं तो उसको हम लोग जलवायु बोलते हैं।
जी। जी, मोटे-मोटे तौर पर समझा जाए तो एक रिच अम्ब्रेला है जो कि Climate है, और फिर उसके अंतर्गत हम वेदर को समझ सकते हैं कि उसमें हम डेज अपडेट भी ले सकते हैं।
जी।
और जैसे कि सर ने बताया Climate के बारे में, तो औसतन वहाँ तीस वर्षों का जो भी तापमान रहा या मौसम रहा उस पर, अ, जो है अध्ययन किया जाता है। जी सर, आगे इस चैप्टर में और क्या खास है कक्षा नौ के बच्चों के लिए?
जी। जी। क्लास नाइन में जो इस चैप्टर में जो दिए हुए हैं उसमें जो कंटेंट है, लेसन का जो कंटेंट है वो क्या-क्या रहने वाला है इसमें। देखिए क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया, कि इंडिया की जो Climate के रेफरेंस में अलग-अलग डाइवर्सिटी देखने को मिलती है उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। दूसरा कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, factor affecting the climate of India, India के Climate को कौन-कौन से फैक्टर्स हैं वो इफेक्ट करते हैं वो यहाँ हम देखने वाले हैं। राइजिंग ऑफ सीजन्स, सीजन्स कौन-कौन सी यहाँ पर हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल, इंडिया में जो रेनफॉल है वो उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे कैसे है, किस एरिया में कितनी ज़्यादा बरसात हो रही है, कहाँ पर बहुत ही कम है देखने को मिलती है, ये यहाँ पर देखने को देखेंगे। तीसरा है monsoon as a unifying bond. तो इस पूरे चैप्टर में हम लोग ये पांच जो कंटेंट है उनके ऊपर, लेकिन अगर टाइम है तो हम इसमें से दो या तीन जो है उनके ऊपर डिस्कशन करेंगे आज कि Climate की डाइवर्सिटी क्या है या कौन-कौन से फैक्टर हैं जो भारत की जो जलवायु है उसको इफेक्ट करते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो एक एक करके हम लोग इसके बारे में बात करेंगे।
जी।
तो पहले देख लेते हैं कि हमारा जो भारत है, हमारा जो इंडिया है, उसकी जो जलवायु है एक तरह से जिसको हम लोग मानसूनी जलवायु बोलते हैं।
हम्म।
मानसूनी जलवायु क्यों बोलते हैं कि यहाँ पर की जो पहले तो हम मानसून वर्ड कहाँ से आया कि मानसून एक अरबी वर्ड है जिसका, जिसका जो मीन है वो सीजन से है, ऋतुओं या जो मौसम है उससे संबंध है इसका।
हम्म।
और monsoon refer to seasonal reversal in the winds direction during a year. भाई पूरे साल में जो हवाओं की जो दिशा है उसके बारे में हम लोगों को इस मानसून जो वर्ड है इसी से पता चलता है। तो मानसूनी जलवायु, भारत की जो जलवायु है वो मानसूनी जलवायु है। इसके बाद जो है कि यहाँ पर हम डाइवर्सिटी, Climate की जो डाइवर्सिटी है, भारत की जो Climate है उसकी जो डाइवर्सिटी जो देखने को मिलती है उसके बारे में एक एक करके देखते हैं कि आप लोगों के मन में ये प्रश्न उठता है कि एक ही समय में, जैसे फॉर एग्जांपल एक ही समय में जैसे सर्दी की जो नाइट है, सर्दी के जो रात है उसमें द्रास, हमारे देश का जो जम्मू कश्मीर में जो द्रास एरिया है वहाँ जैसे minus forty five degree centigrade temperature रहता है, बट उसी रात को अगर तिरुवनंतपुरम का तापमान देखेंगे तो वहाँ का मोर देन ट्वेंटी सेंटीग्रेड देखने को मिलता है।
हम्म।
तो एक ही रात में अगर इस तरह की ये डाइवर्सिटी क्यों है? दूसरा, जैसे जैसलमेर में गर्मियों के दिनों में मोर देन 55, 50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा तापमान देखने को मिलता है और उसी समय जो है तवांग जो अरुणाचल प्रदेश में है उसका तापमान गर्मियों में 19 डिग्री, 19 डिग्री के आसपास देखने को मिलता है। ऐसे ही ये जो डाइवर्सिटी है, ऐसे ही और एग्जाम्पल हैं, जैसे बारिश को लेकर के हम रेनफॉल को लेकर के हम कोई एग्जाम्पल दें तो बारिश जैसे जैसलमेर में पूरे साल में जो है 10 सेंटीमीटर के आसपास बारिश होती है, जबकि वही बारिश जो मासिनराम मेघालय वाला जो एरिया है वहाँ 1080 से ज़्यादा यानी कि नियर अबाउट 1100 सेंटीमीटर के लगभग बारिश देखने को मिलती है वहाँ। तो इस तरह से जो ये देश में, हमारे देश में जो इस तरह की है टेम्परेचर को लेकर के है या तापमान को लेकर, तापमान को लेकर के है या बारिश को, बरसात को लेकर के है, इस तरह की डाइवर्सिटी है वो देखने को मिलती है।
जी सर, यहाँ पर एक प्रश्न और आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि हम सुनते हैं कि मानसून समय पर नहीं आया या फिर मानसून किन्हीं हवाओं से टकरा कर वापस चला गया, ये तो हम जलवायु की संभावनाएं जब भी सुनते हैं तो आए दिनों सुनते ही हैं, तो ये क्यों होता है?
एस जी जी, इसके बारे में भी हम बात करेंगे आगे कि इस चैप्टर में आगे, लेकिन पहले हम लोग इसकी जैसे क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी, वो इसके बारे में हमको पता चला कि भारत में इस तरह की जो क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी है वो देखने को मिलती है, तापमान की डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, बारिश की डाइवर्सिटी देखने को मिलती है और कई एग्जाम्पल भी हमने देखे।
हम्म। जी। हम्म।
मानसून का जो है, या जैसे और एग्जांपल डाइवर्सिटी का थोड़ा सा एक एग्जांपल है, जैसे चूरू राजस्थान है वहाँ मोर देन 50 डिग्री सेंटीग्रेड देखने को मिलता है, वहीं तवांग का 19 डिग्री है। हिमालय में जो है तो गर्मियों के दिनों में भी कई बार स्नोफॉल हो रही है, जबकि हमारे यहाँ पर तापमान बहुत ज़्यादा या सिंपल बारिश होती हो रही होती है उस समय। और दूसरा एक है कि जैसे मेघालय का तुर्रा है वहाँ पर बहुत ज़्यादा रेनफॉल है, जैसलमेर में बहुत कम है।
हम्म।
तो इस तरह की जो है डाइवर्सिटी हमारे देश में काफ़ी देखने को मिलती है। जैसे आपने बताया अभी कि भाई जो हमारा जो एक तरह से मानसून है कई बार आता है, कई बार हवाएं टकरा के चली जाती हैं, तो उसके भी कई कारण हैं, उनके कारण भी हम लोग यहाँ पर जैसे हम फैक्टर्स हैं कि इंडिया की जो Climate है, भारत की जो जलवायु है, उसको देखिए कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, कौन कौन से कारक हैं जो भारत की जलवायु को इफेक्ट करते हैं।
जी। हम्म।
तो उसमें देखिए दो दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला है related to location and relief, किसी भी उसका लोकेशन और उसकी जो रिलीफ है यानी कि उच्चावच जो है उसके बेस पे हम उस Climate को, इसको जो फैक्टर्स हैं उनको डिवाइड कर सकते हैं। उसके दूसरा जो आता है एयर प्रेशर एंड विंड्स, कि एयर प्रेशर किस तरह का हमारे देश में, कहाँ लो प्रेशर है, कहाँ हाई प्रेशर है, विंड्स किस डायरेक्शन में जा रही हैं। जैसे आपका क्वेश्चन है उसका भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि क्लाई हमारे देश में दो चीज़ें जो है अफेक्ट करती है।
जी।
इंडियन Climate जो है उसको दो चीज़ें इफेक्ट करती हैं, एक तो लोकेशन और रिलीफ से रिलेटेड जो फैक्टर्स हैं और दूसरा जो है एयर प्रेशर और विंड से रिलेटेड जो फैक्टर्स हैं, वो दो चीज़ों में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। अब उसमें देखिए पहला हम लेते हैं कि लोकेशन और रिलीफ को लेकर के, यानी कि किसी का कोई भी स्थान है और उसका जो उच्चावच है उसके बेस पे भारत का जो जलवायु है, भारत का जो एक तरह से Climate है वो कैसे इफेक्ट होता है।
हम्म।
तो देखिए उसमें कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, आप पीपीटी के माध्यम से देखेंगे कि इसमें जो फैक्टर्स है, हम जैसे यहाँ पर कुछ फैक्टर्स दिए हुए हैं इंडियन Climate के रेफरेंस में, और भी हैं इसके।
ठीक है।
लेटीट्यूड जिसको हम लोग अक्षांश बोलते हैं कि अक्षांश है वो वहाँ की Climate को इफेक्ट करता है।
हम्म।
कैसे करता है इसको मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा।
ठीक है।
एल्टीट्यूड क्या है, ऊंचाई, ऊंचाई भी जो है किसी भी स्थान का जो है Climate को इफेक्ट करता है। रिलीफ है, जो उच्चावच है वहाँ के, ऊंचाई या कितना गहरा है वो एक तरह से रिलीफ है, लैंड एरिया है या वहाँ पर एक तरह से वाटर एरिया है तो वो भी रिलीफ है, वो भी उसको इफेक्ट करती है।
हम्म।
डिस्टेंस फ्रॉम सी, यानी कि समुद्र तट से जो दूरी है, ओशियन से कोई भी प्लेस कितनी दूर है वो भी वहाँ की Climate के इफेक्ट करता है। हिमालय माउंटेन, हमारे देश में जो हिमालय माउंटेन है वो भी हमारी जो Climate है उसको इफेक्ट करता है। वो कैसे करते हैं हम एक एक करके देखेंगे इसको। दूसरे इधर देखिए रिलेटेड टू एयर प्रेशर और विंड्स में हम लोग तीन जो फैक्टर्स हैं उनकी बात करेंगे। सरफेस का जो प्रेशर और विंड्स हैं वो हम किसी भी प्लेस की Climate को इफेक्ट करते हैं।
ठीक है।
एयर सर्कुलेशन है, ऊपर की जो जैसे ऊपर की वायुमंडल में ऊपर की तरफ है वो एयर का जो सर्कुलेशन है जिसको हम लोग जेट स्ट्रीम बोलते हैं, जेट स्ट्रीम है वो भी इंडिया की Climate को इफेक्ट करता है।
हम्म।
और फिर है वेस्टर्न साइक्लोन्स, जो हम जैसे सर्दियों में जैसे हमारे बारिश आती है, सर्दी के दिनों में जो बारिश आती है, मेडिटेरियन सी से जो हवाएं आती हैं तो सर्दी के दिनों में हमारे यहाँ बारिश होती है जिसको हम लोग मावठ बोलते हैं, तो वो जो है वो भी एक तरह से वेस्टर्न साइक्लोन्स है वो भी इंडिया की जो Climate है उसको इफेक्ट करते हैं।
ठीक है। हम्म।
तो दो पार्ट्स में हमने डिवाइड कर लिया इसको, related to location and relief and related to air pressure and winds.
जी। हम्म।
तो पहले वाले जो है कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट कर रहे हैं इंडिया की Climate को, उसका देखते हैं एक एक करके।
जी।
पहला है लेटीट्यूड। देखिए लेटीट्यूड है, कोई भी अक्षांश है वो जैसे हम लोग ये जानते हैं कि जैसे आप जैसे पीपीटी में देख रहे होंगे कि वर्ल्ड का मैप देख रहे होंगे और उसके पास में एक दूसरा जो है विंड्स का एक मैप जो मैंने यहाँ पर दिया है। तो वर्ल्ड के मैप में जैसे भारत की हम लोकेशन देखें, वर्ल्ड में अगर भारत की लोकेशन देखें तो भारत है वो एक तरह से लाइन ऑफ इक्वेटर के पूरी तरह नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, जब और लाइन ऑफ जो कैंसर है वो भारत के लगभग बीच में से गुजरता है। तो लाइन ऑफ कैंसर है लगभग बीच में से गुजरती है और ऊपर की तरफ जाते जाते हैं तो हम लोग ऊपर की तरफ जो है पोल साइड में लगातार ठंडा जो है वो बढ़ती जाती है।
हम्म।
तो कहने का मतलब यह है कि लाइन ऑफ इक्वेटर पे सन का जो डायरेक्शन है लगभग एक तरह से लॉन्जिट्यूडनल लंबवत होता है, जबकि जो पोल साइड है वहां पर एक तरह से किरणें हैं वो तिरछी होती चली जाती हैं।
जी। हम्म।
और लाइन ऑफ इक्वेटर पे जैसे हम लोग देखते हैं कि सन का जो डायरेक्शन है 21 मार्च और 23 सितंबर को लाइन ऑफ इक्वेटर पे रहता है।
इक्कीस जून है उसको लाइन ऑफ कैंसर पे रहता है और 22 दिसंबर है उसको लाइन ऑफ कैप्रिकॉर्न पर रहता है। तो सन का जो डायरेक्शन है, जैसे जैसे वो, जैसे हम पूरी तरह नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, भारत है पूरी तरह नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, तो यहाँ जो है गर्मी के दिनों में जैसे अभी 21 मार्च के बाद में जो सन है वो लाइन ऑफ कैंसर की तरफ आएगा, तो वहाँ पर एक तरह से हमारे भारत के ऊपर पूरी तरह से एक तरह से लॉन्जिट्यूडनल जो है लंबवत जो किरणें हैं वो गिरती हैं। और ऐसे ही पोल साइड में जाएंगे तो धीरे धीरे आगे ऊपर की तरफ एक तरह से जो तापमान है या जो रेज है वो एक तरह से तिरछी होती जाती है और तापमान एक तरह से कम नोट किए जाते हैं। तो ये एक तरह से कोई भी प्लेस है, वो लेटीट्यूड है, वो वहाँ के Climate को इफेक्ट करता है कि लाइन ऑफ इक्वेटर के आसपास है तो वहाँ पर एक तरह से थोड़ा सा हाई टेम्परेचर वाली जो है वो देखने को मिलते हैं। वहाँ पर एक तरह से ट्रॉपिक ट्रॉपिक जो है उष्ण कटिबंध जिसको बोलते हैं, एक उष्ण कटिबंध है वो देखने को मिलते हैं।
जी। हम्म।
ऐसे ही थोड़ा सा ट्वेंटी थर्ड हाफ ऊपर से sixty six and five degree half तक जो है वहाँ उपोष्ण कटिबंध देखने को मिलता है और आगे जो है शीत कटिबंध जो है पोल साइड में शीत कटिबंध देखने को मिलता है। तो अक्षांश है वो किसी भी प्लेस के Climate को इफेक्ट करता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है कि कोई भी लेटीट्यूड, जहाँ जहाँ अलग अलग लेटीट्यूड यानी कि उच्च अक्षांश अगर हम बोलेंगे, उच्च अक्षांशों में एक तरह से तापमान कम देखने को मिलते हैं, जबकि जो कम अक्षांश हैं जैसे जीरो डिग्री वाला लाइन ऑफ इक्वेटर है उसके पास पास का जो एरिया है वहाँ पर उच्च तापमान देखने को मिलता है।
हम्म।
तो एक तरह से लेटीट्यूड किसी भी प्लेस का Climate को इफेक्ट करता है।
जी, शायद यही परिस्थितियों की वजह से भारत में मिला-जुला मौसम देखने को मिलता है और 12 महीनों में हम लगभग 6 जो ऋतुएं हैं उनसे जो है गुजरते हैं। सर, एक बात आपसे यहाँ और जानना चाहेंगे, क्योंकि वाकई Climate को जानना, जलवायु को जानना इंटरेस्टिंग है और हम क्योंकि दिल्ली में रहते हैं और दिल्ली के संदर्भ में बात करें तो यहाँ क्योंकि हमें भी मिला-जुला सा मौसम देखने को मिलता है, जबकि दिल्ली की बात करें तो वो अपने आसपास के जो राज्य हैं उनके मौसम से ज़्यादा प्रभावित होती है।
जी जी। आ, दूसरा हम फैक्टर्स यहाँ पर देखेंगे, दिल्ली का भी हम आगे देखेंगे।
हम्म।
दूसरा जो फैक्टर्स यहाँ पर जैसे हमने लेटीट्यूड देखा, दूसरा एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड का मतलब ऊंचाई। कोई भी प्लेस है ऊंचाई कैसे इफेक्ट करती है Climate को। तो देखिए एक एग्जांपल हम देखें कि लेटीट्यूड है, जैसे आगरा का लेटीट्यूड है उस वही एक तरह से नियर अबाउट उसी का दार्जिलिंग का लेटीट्यूड है वो भी सेम है, लेकिन आगरा में जो है नियर अबाउट 16 डिग्री सेंटीग्रेड जनवरी में टेम्परेचर नोट किए जा रहे हैं, जबकि उसी समय में जो दार्जिलिंग है वहाँ पर 4 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान वहाँ पर नोट किया जा रहा है। तो हम लोग ये कैसे कह सकते हैं, तो यहाँ पर जो दूसरा फैक्टर है लेटीट्यूड तो सेम है, लगभग नियर अबाउट सेम है, लेकिन ऊंचाई भी एक दूसरा जो फैक्टर है ऊंचाई, कोई भी प्लेस जितना ऊंचा होगा वो उतना ही एक तरह से ऊपर की तरफ जाते हैं तो तापमान है वो कम होता चला जाता है।
हम्म।
तो ये जो है एक तरह से इसको नॉर्मल लैप्स रेट बोलते हैं। तो ये ऊंचाई जो है उसके बेस पर भी हम लोग कोई भी प्लेस, जैसे हम लोग कई बार पिकनिक के लिए या अभी जैसे समर है उसमें कहीं बाहर जाते हैं, हिल स्टेशन पे जाते हैं, तो वहाँ पर हमें ठंडा लगता है, जैसे मसूरी, नैनीताल या दार्जिलिंग चले गए, माउंट आबू गए, तो हम लोगों को वहाँ पर एक ठंडा Climate देखने को मिलता है। तो वो क्यों है, तो उसका रीज़न ये है कि ये ऊंचाई पर जो है तापमान धीरे धीरे जो है बत्तीस मीटर, थर्टी टू मीटर पर एक डिग्री तापमान एक तरह से आ, कम होता चला जाता है।
हम्म।
650 मीटर पे 10 डिग्री 650 मीटर पे 10 डिग्री के लगभग तापमान है वो कम हो जाता है। तो इस तरह से एवरेज 650 मीटर पे अगर हाइट पे अगर हम लोग जितनी हाइट पे जा रहे हैं तो तापमान उतना ही वहाँ पर कम होता चला जाता है। यही है कि जैसे कश्मीर है और जब हिमालय माउंटेन है उसकी ऊपर की जो चोटियाँ हैं वो पूरी तरह से आइस से ढकी रहती हैं। तो ये एक दूसरा फैक्टर है कि भारत की जो जलवायु है उसको इफेक्ट करने वाला कि ऊंचाई जो है किसी भी प्लेस का ऊंचाई है वो उसकी Climate को इफेक्ट करता है। तो हम यहाँ पर एग्जांपल के माध्यम से भी जैसे आगरा जो है वो जनवरी में 16 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है और उसी लेटीट्यूड में लगभग नियर अबाउट दार्जिलिंग है वो जो है 4 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान वहाँ पर नोट किए जाते हैं। तो ये एक एल्टीट्यूड दूसरा फैक्टर है जो भारत की जो जलवायु है उसको इफेक्ट करता है। अब तीसरा जो आता है रिलीफ का, कि कोई भी प्लेस की जो रिलीफ है उसका जो उच्चावच जिसको बोलते हैं हिंदी के अंदर उच्चावच हैं वो भी उसकी Climate को इफेक्ट करते हैं।
हम्म।
जैसे भारत के रेफरेंस में देखें हम लोग कि दो फैक्टर यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। एक हिमालय माउंटेन, जैसे हिमालय माउंटेन जो है भारत की जलवायु को बहुत प्रभावित करता है। कैसे? देखिए दो तरीके से है। एक जैसे सर्दी के दिनों में हम लोगों के उत्तर से जो हवाएं आती हैं, जो वेस्टर्न साइक्लोन उत्तर से जो बहुत ठंडी हवाएं आती हैं उनको हिमालय माउंटेन एक तरह से रोक लेता है। तो वो रोकने से हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो तापमान है वो नीचे नहीं गिर पाता है।
ठीक है।
नहीं तो वही तापमान जैसे ऊपर की तरफ रसिया है या चाइना ऊपर की तरफ जो है तापमान बहुत कम नोट किए जाते हैं।
हम्म।
तो हिमालय माउंटेन एक तरह से हम लोगों को रक्षा करता है, वहाँ पर तो ठंडी हवाएं हैं उनको रोक लेता है। ऐसे ही इधर से जो मानसूनी हवाएं जाती हैं या मानसून जब आता है हम लोगों के, तो जैसे मैडम ने अभी क्वेश्चन पूछा था उस समय कि जो हवाएं हैं टकरा के लौट जाती हैं, कम बारिश होती है, कहीं पर ज़्यादा हो जाती है, है ना। तो इस तरह का क्यों होता है कि जैसे गर्मी के दिनों में जैसे मानसून जैसे हमारे इधर आता है तो हिमालय माउंटेन की ऊंचाई काफ़ी ऊंची है और नीचे से जो हवाएं हैं वो ऊपर की जा ऊपर की तरफ जाकर के जब हिमालय माउंटेन से टकराती हैं तो वहाँ पर बारिश होती है। तो जैसे मासिनराम मेघालय है या जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश नोट की जाती है और धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाते हैं तो उनकी नमी कम होती चली जाती है और जैसे कश्मीर वाला है, पंजाब, राजस्थान, इधर एक तरह से बहुत धीरे धीरे वो है बरसात का जो है रेशियो है वो कम होता चला जाता है।
हम्म।
तो हम ये कह सकते हैं कि जो एक तरह से हिमालय माउंटेन भी जो है, जो रिलीफ जो एक तरह से है वो हमारे जो Climate है उसको इफेक्ट करती है, क्योंकि बारिश जो है उसके टकराने से बारिश होती है, ठंडी हवाएं रुक जाती हैं, एक चीज़।
हम्म।
दूसरा जो चीज़ है रिलीफ के अंदर जो आता है वेस्टर्न घाट को हम बोल सकते हैं और ईस्टर्न घाट जो हमारा है, साउथ के अंदर जो वेस्टर्न घाट है हमारा, केरल कोस्ट है, कर्नाटक कोस्ट है, गोवा का कोस्ट है, ये वाला जो कोस्ट है ये एक तरह से इसका जो वेस्टर्न पार्ट है, वेस्टर्न घाट में जो है मोर देन 200 सेंटीमीटर बारिश देखने को मिलती है, जबकि जो उसका ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पर बहुत ही कम यानी कि नियर अबाउट 70 सेंटीमीटर के लगभग ही बारिश देखने को मिलती है। यानी कि विदर्भ वाला एरिया है, कई बार ये आता है जैसे बेंगलोर है उसमें बहुत कम बारिश देखने को मिलती है, जिसकी मैंगलोर है उसमें बहुत ज़्यादा बारिश होती है।
हम्म।
तो इसका रीज़न क्या है, वेस्टर्न घाट दो ऊंचाई में है, हवाओं को उधर रोक लेता है और उसके वेस्टर्न साइड में काफ़ी बारिश होती है, क्योंकि हवाओं की जो दिशा है वो पश्चिम उत्तर पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर होती है, तो वो एक तरह से रोक लेता है और वहाँ पर एक तरह से बारिश ज़्यादा होती है, जबकि उसी का पार्ट जो ईस्टर्न पार्ट है वो एक तरह से सूखा रह जाता है, कम बारिश होती है। तो भारत में ये जो रिलीफ है, जो उच्चावच हैं, दो हैं, हिमालय माउंटेन और वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट।
हम्म।
सेम ऐसे ही है कि जो तमिलनाडु कोस्ट है, जैसे सर्दी के दिनों में है तमिलनाडु कोस्ट है, वहाँ सर्दी के दिनों में बारिश होती है, जबकि गर्मी के दिनों में जब हमारे यहाँ मानसून आता है, पूरा देश में बारिश होती रहती है, उस समय जो तमिलनाडु कोस्ट है वो एक तरह से सूखा रहता है। और उसका रीजन क्या है कि वहाँ पर ईस्टर्न घाट है, वो हवाओं को रोक लेता है और एक तरह से जो कोस्टल एरिया है वो सूखा रह जाता है।
हम्म। जी।
तो रिलीफ है, किसी भी स्थान का जो रिलीफ है, जो एक तरह से उच्चावच हैं, वो भी एक तरह से वहाँ की जलवायु को इफेक्ट करते हैं।
हम्म।
और ये भारत के रेफरेंस में, भारत के संदर्भ में जो है, ये एक तरह से हमारे यहाँ पर मान इसको जो Climate है उसको रिलीफ इफेक्ट करता है।
जी।
इसके बाद जो आता है, जैसे इसी में जो आता है डिस्टेंस फ्रॉम सी, मैंने शुरू में ही बताया कि डिस्टेंस फ्रॉम सी यानी कि ओशियन से हम लोग जितना दूर चलते जाएंगे उतना ही वहाँ की Climate है वो बदलती जाएगी। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल अगर हम देना चाहें, जैसे चेन्नई का है या मुंबई में जो हमारा तापमान है वो एक तरह से नम और सम बना रहता है।
ठीक है।
क्यों रहता है कि ओशियन इफेक्ट है वहाँ पर, यानी कि जो पानी है वो बहुत धीरे धीरे गर्म होता है और बहुत धीरे धीरे ठंडा होता है।
हम्म।
यानी कि जब सनरेज जब आती हैं तो बहुत धीरे धीरे नीचे तक हीट है वो जाती रहती है और धीरे धीरे गर्म होता है, और ऐसे ही ठंडा जो है धीरे धीरे ठंडा होता है। तो इन चीज़ों से वहाँ का जो Climate है एक तरह से नम और सम बना रहता है कि जैसे सर्दी के दिनों में भी जैसे मुंबई और चेन्नई का जो तापमान है near more than twenty degree centigrade, more than twenty degree centigrade वहाँ पर देखने को मिलता है। जबकि दिल्ली का तापमान है, जैसे मैडम ने कहा कि दिल्ली का जो क्वेश्चन पूछा था कि दिल्ली का जो तापमान है, दिल्ली का जो सर्दी के दिनों में जैसे माइनस के आसपास एक दो डिग्री पाँच डिग्री ऐसे रहता है, क्योंकि ये सी से जो है बहुत दूर हो गया है। यहाँ का जो तापमान है सी से डिस्टेंस जितना बढ़ेगा उतना ही तापमान की जो विविधता है वो ज़्यादा होगी।
जी।
शिमला है, वहाँ पर जैसे स्नोफॉल होता रहता है क्योंकि सी से जो है बहुत ज़्यादा डिस्टेंस हो गया है उसका। तो ये फैक्टर भी एक है, from sea, distance from sea, ये भी एक मेजर फैक्टर है जो कि वहाँ की Climate को इफेक्ट करता है।
हम्म। जी।
इसके बाद जो आता है, कौन कौन से फैक्टर हमने देखे, एक देखा हमने रिलीफ वहाँ का है, एल्टीट्यूड क्या है वहाँ का, लेटीट्यूड क्या है वहाँ का, है ना, और डिस्टेंस फ्रॉम सी है।
हम्म।
ये सारे फैक्टर इंडियन रेफरेंस में है, भारत के संदर्भ में है। ये फैक्टर्स हैं जो हमारे यहाँ की जलवायु को प्रभावित करते हैं। इसके अलावा जो है जैसे मान लो ओशियन करंट है, ओशियन करंट है वो भी वहाँ की किसी भी प्लेस की Climate को इफेक्ट करती हैं।
हम्म।
फॉर एग्जांपल जैसे ब्रिटेन है, ब्रिटेन में जैसे वहाँ पर जो हॉट करंट है, हॉट करंट है वो वहाँ से गुजरती है। तो सर्दी के दिनों में वहाँ का जैसे पोर्ट वगैरह है जम जाया करते हैं, तो उसकी वो हॉट करंट की वजह से वो नहीं जम पाते हैं। तो वो भी एक वहाँ का कहीं पर से अगर हॉट करंट वहाँ से गुजर रही है उस कोस्टल एरिया से, तो वहाँ का तापमान बढ़ा देती है, जबकि वहाँ से अगर कोल्ड करंट अगर गुजर रही है तो वहाँ का तापमान एक तरह से गिरा देती है।
जी। हम्म।
तो ये भी एक फैक्टर है जो कि किसी भी प्लेस का जो है तो, तो उसका जो Climate है उसको इफेक्ट करती है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो कि Climate को इफेक्ट करते हैं।
जी।
जी
So sir how the Coriolis force जो है वो किस तरह से अफेक्ट करती है विंड्स को यहाँ पर, इसको भी एडिशनली क्योंकि हमने क्लोरियस फॉर्म्स को तो जान ही लिया है, फोर्सेस जो है ये वाली, सो, आगे इसको और कंटिन्यू करते हैं थोड़ा सा।
जी जी कोरियोलिस जो फोर्स है, देखिए जो हाँ, विंड्स हैं उनको कोरियोलिस फोर्स है।
हम्म।
पहले तो कोरियोलिस फोर्स है क्या चीज़ कि जो अर्थ है वो जो एक तरह से मूवमेंट करती है, वेस्ट जो घूमती है अपनी अर्थ है जो घूमती है, तो उसके घूमने की वजह से जो है जो नॉर्थ जोन हेमिस्फीयर है उसमें जो विंड्स का जो डायरेक्शन है एक तरह से राइट हैंड में घूम जाती हैं, और जो साउथर्न हेमिस्फीयर में है वहाँ वेस्टर्न लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में घूम जाती हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म।
इसी का नाम को एक तरह से कोरियोलिस फोर्स है, इसको हम फेरेल का लॉ भी बोलते हैं। तो मैं क्या है कोरियोलिस फोर्स क्या है कि अर्थ के मूवमेंट की वजह से, अर्थ के घूमने की वजह से जो हवाएं हैं वो उत्तरी गोलार्ध में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अपने राइट साइड में घूम जाती हैं, जबकि जो दक्षिणी गोलार्ध है, साउदर्न हेमिस्फीयर है, उसके अंदर जो है वो लेफ्ट साइड में घूम जाती हैं। तो इसको हम लोग कोरियोलिस फोर्स बोलते हैं इसको, और इसको फेरेल के रूल के नाम से भी इसको जानते हैं। तो इसकी वजह से ही जो नॉर्दर्न जैसे हेमिस्फीयर है जिसके अंदर ट्रेड विंड्स हैं, जिसको हम लोग व्यापारिक हवाएं बोलते हैं, वो हवाएं हैं एक तरह से उनका डायरेक्शन एक तरह से राइट साइड में घूम जाता है। तो हमेशा वैसे जैसे भारत की जो Climate है उसके अंदर वो ऊपर से नीचे की तरफ आनी चाहिए, लेकिन भारत की जैसे मैंने बताया कि यहाँ पर मानसूनी जलवायु भी देखने को मिलती है, तो मानसूनी जलवायु के कारण यहाँ पर जो है हमारे यहाँ मानसून जो आता है वो आता है। तो ये कोरियोलिस फोर्स भी एक मेन वो है जिसके कारण हवाओं का जो डायरेक्शन है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट साइड में, जबकि साउथर्न हेमिस्फीयर में जो है लेफ्ट साइड में घूम जाती है। जी
जी सर, सीजन्स के बारे में भी, क्योंकि आपकी क्योंकि अभी हमारे पास समय है और क्योंकि Climate अपने आप में इतना बड़ा टॉपिक है, सो इसे हम पार्ट टू में भी कंटिन्यू करेंगे, लेकिन यहाँ हम पार्ट वन को एक बार समअप कर लेते हैं और पार्ट टू में नेक्स्ट क्या होगा उस, उस पर बात कर लेते हैं।
जी, अभी पूरा चैप्टर तो एक साथ नहीं हो पाएगा, लेकिन इसमें जो सीजन्स हैं, तो सीजन्स हमारे देश में कौन-कौन सी सीजन्स है उसके बारे में थोड़ा सा एक डिस्कशन कर लेते हैं।
हम्म। जी।
तो हमारे यहाँ पर देखिए चार तरह का जो है यहाँ पर सीजन्स, वैसे तो हम सर्दी, गर्मी, बारिश और फिर उसके अंदर भी सब उसका है वो करते हैं, बसंत ऋतु है, शिशिर है, हेमंत है।
हम्म।
लेकिन वो ऋतु के अलावा यहाँ पर जो सीजन्स हैं हमारे देश में, जो अगर मानसून के इसमें Climate के संदर्भ में हम देखें तो देखिए यहाँ पर एक कोल्ड सीजन जो हमारे यहाँ पर कोल्ड वेदर सीजन है, विंटर सीजन जिसको बोलते हैं, वो आती है हमारे यहाँ पर। एक हॉट वेदर सीजन जिसको हम समर सीजन बोलते हैं। तो कोल्ड सीजन का जो टाइम है जैसे नवंबर फिफ्थ फिफ्टीन से स्टार्ट होकर के एक तरह से फरवरी तक का जो टाइम है वो कोल्ड सीजन का रहता है।
हम्म।
ऐसे ही हॉट सीजन है वो अभी मार्च से स्टार्ट होकर के मई तक का जो टाइम है वो एक तरह से हॉट सीजन वेदर सीजन होती है।
हम्म।
ऐसे ही जो बारिश का है, बारिश वाली जो सीजन है उसको हम यहाँ पर टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक एडवांसिंग मानसून का जो रेनी सीजन है जो कि एक फर्स्ट जून के लगभग से जून से स्टार्ट होकर के एक तरह से जून जुलाई अगस्त का जो टाइम है वो मानसून का रहता है। और एक उसका पोस्ट मानसून या रिट्रेटिंग मानसून जिसको हम लौटता हुआ मानसून भी कहते हैं वो एक तरह से ट्रांजिशन है, उनके दोनों के बीच में लौटता हुआ मानसून है वो एक दूसरी सीजन है। तो चार पार्ट्स में हमने डिवाइड किया, the cold weather season, the hot weather season, advancing monsoon and retreating monsoon.
जी। जी सर, बहुत बहुत अच्छा रहा इस चैप्टर में आपके साथ Climate को जानना और सीखना, क्योंकि बात करें एक जनरल नॉलेज प्रोस्पेक्टिव से भी तो बहुत इंटरेस्टिंग होता है सोशल साइंस में, ज्योग्राफी में ये सब जानना कि हमारा Climate किन किन चीज़ों से बना है। और इंडिया के संदर्भ में भी हमने बात की कि भारत के संदर्भ में किस तरह से मानसून मौसम बदलते रहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे सर डॉक्टर बीरबल लूनीवाल का। सर नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्ते।
सर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डी एस एस यानी department of education and social science N C E R T department New Delhi से। सर का बहुत बहुत धन्यवाद कि इस खूबसूरत सत्र को सर ने सरल शब्दों से समझाया। हम कुछ ही देर में आपके लिए NCERT का एक और लाइव इंटरेक्टिव सत्र लेकर हाजिर होंगे। ये कक्षा नौ के बच्चों के लिए मैथमेटिक्स का सत्र होगा जिसमें हम पढ़ेंगे quadrilaterals part three. So quadrilateral part three है, पार्ट वन और पार्ट टू भी आपके लिए जो है सारांश में प्रस्तुत किया जाएगा और पार्ट थ्री में डेफिनेटली आप कुछ नया सीखेंगे। आप U C I T N C E R T के सभी लाइव इंटरेक्टिव सत्रों के साथ बने रहें। मैं सृजन राजपूत आप सभी से चाहूँगी अनुमति। नमस्कार।